Hello friends, welcome to my channel Literary Love. Video शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप कोई भी वीडियो कभी मिस ना करें। फ्रेंड्स, आज की वीडियो में हम बात करेंगे W.H.Davies की पोयम Leisure के बारे में। ये एक 14 लाइन पोयम है जो 7 कॉपलेट्स में बांटी गई है, यानी कि ये एक सोनेट है। ये पोयम 1911 में लिखी गई थी और उसी साल में पब्लिश भी की गई थी। फ्रेंड्स, Leisure का मतलब होता है फुर्सत या खाली समय। इस पोएम में पोएट ने हमारी ज़िंदगियाँ यानी ह्यूमन लाइफ के बारे में बात की है कि किस तरह हम अपनी लाइफ में इतने बिज़ी हो चुके हैं कि हमारे पास खुद के लिए बिल्कुल भी समय नहीं है। हम अपने आसपास के वातावरण को या नेचर को महसूस भी नहीं करते हैं, इतनी बिज़ी है हमारी लाइफ। इस पोएम के पोएट हैं W.H.Davies, जिनका पूरा नाम था William Henry Davies. उनका जन्म 3 जुलाई 1871 में हुआ था और उनकी डेथ 26 सितंबर 1940 में हुई थी। वो एक वेल्श पोएट और राइटर थे। उन्हें जॉर्जियन पोएट्स में से एक माना जाता है। उनके फेमस वर्क्स में the autobiography of a super tramp और Leisure शामिल हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, अब पोएम पर आते हैं और इसे लाइन बाय लाइन रीड करके समझते हैं। What is this life if full of care, यानी कि ये ज़िंदगी क्या है अगर ये फ़िक्र से या सावधानी से भरी हुई नहीं है। यानी हमारे लाइफ में बस प्रॉब्लम्स हैं और टेंशन्स हैं और हमेशा इसी बात का हमें फ़िक्र होता है। We have no time to stand and stare, और हमारे पास बिल्कुल भी समय नहीं है इतना भी कि हम खड़े होकर आसपास की चीज़ों को देखें। इतने बिज़ी हैं हम, इतने परेशान हैं अपनी ज़िंदगी में कि अपनी सराउंडिंग्स को हम बिल्कुल नज़रअंदाज कर देते हैं। No time to stand beneath the boughs, यानी कि हमारे पास समय नहीं है कि हम बोज यानी पेड़ों की डालियों के नीचे खड़े हो सकें, पेड़ों की छाँव में खड़े हो सके, इतना भी वक्त नहीं है। And stare as long as sheep और काउज, और अपने चारों तरफ देख सकें जब तक हमारा मन चाहे, जैसे गाय या भेड़ करते हैं। यानी हमारी ज़िंदगी जानवरों से भी ज़्यादा बदतर है। No time to see when woods we pass, यानी हमारे पास बिल्कुल भी समय नहीं है जब हम जंगलों से होकर गुजरते हैं ताकि उसे देख सकें, उसकी खूबसूरती को देख सके, इतना भी वक्त नहीं है। Where squirrels hide their nuts in grass, जहाँ स्क्विरल्स यानी गिलहरियाँ अपने नट्स को छुपाती हैं, अपने खाने को छुपाती हैं, ये सब देखने का हमारे पास बिल्कुल भी समय नहीं होता है।
No time to see in broad daylight, ना ही हमारे पास इतना समय होता है कि हम दिन के उजाले में भी देख सकें। Streams full of stars like skies at night, यानी उन नदियों को जिनमें बहता हुआ पानी सूरज की रोशनी में बिल्कुल तारों की तरह चमकता है, वो तारे जो रात के समय में आसमान में निकलते हैं। और इतनी खूबसूरत चीज़ के लिए भी हमारे पास समय नहीं है। हम इतने बिज़ी हैं कि इन छोटी-छोटी खूबसूरत चीज़ों को देख भी नहीं पाते। No time to turn at beauty's glance, और हमारे पास इतना भी समय नहीं है कि हम मुड़कर खूबसूरती को एक बार देख सकें। यहाँ ब्यूटी यानी खूबसूरती को पर्सोनिफाई किया गया है। And watch her feet how they can dance, और उसके पैरों को देख सके जब वो नाच रही हो। यानी ब्यूटी को एक लड़की माना गया है जो बहुत ही अच्छा डांस कर रही है, मगर ह्यूमंस के पास इतना भी टाइम नहीं है कि वो उसका डांस देख सकें। मतलब हम इतने बिज़ी हैं अपने लाइफ में कि हम जो नेचर की खूबसूरती है उसको देख नहीं सकते हैं, उसको एडमायर नहीं कर सकते हैं। No time to wait till her mouth can enrich that smile her eyes began, यानी हमारे पास इतना भी समय नहीं है कि हम उसकी वो स्माइल को, उसकी मुस्कान को देख सकें जो अभी उसकी आँखों में नज़र आ रही है, जो अभी उसके होठों तक पहुंची नहीं है, उसकी आँखों में हमें वो हंसी की झलक नज़र आ रही है। यानी कि हम लाइफ की खूबसूरती को ठीक से देख भी नहीं पाते हैं। हम बस दूर से उसकी ब्यूटी को देखकर खुश हो जाते हैं और आगे बढ़ जाते हैं, क्योंकि वो पूरी खूबसूरती, वो पूरी सुंदरता देखने के लिए हमारे पास वक्त नहीं है। A poor life this is if full of care, और हम बहुत मजबूर हैं, हमारी ज़िंदगी उदास है, बेबस है, सिर्फ फ़िक्र और परेशानियों से भरी हुई है। We have no time to stand and stare, और हमारे पास कोई समय नहीं है या फुर्सत नहीं है कि हम अपनी ज़िंदगियों को इंजॉय कर सकें और रुक कर अपने आसपास की ब्यूटी को इंजॉय करें। तो यहाँ फ्रेंड्स ये पोएम ख़त्म होती है। इस पोएम में पोएट ने हमें ये बताया है कि कैसे ह्यूमंस अपनी लाइफ में इतने बिज़ी हो गए हैं कि वो अपने आसपास के सराउंडिंग्स को ना इंजॉय कर पाते हैं और ना ही अपने लिए थोड़ा भी खाली समय निकाल पाते हैं। तो ये थी फ्रेंड्स William H Davies की पोएम Leisure.